नमस्कार एक अद्भूत द्रश्य मेरे सामने है भव्य है विराट है विहंगम है और यह आज का यह जो आउसर है इसके पीछे जो कलपना है और आज हमारी आखों के सामने उस सपने को साकार होते हुए देख रहे है तब मुझे एक प्रसिद्ध कविता की पंक्तिया गुनगुनाने का मन करता है नया प्रात है नया प्रात है नई बात है नई किरण है जोती नई नई उमंगे नई तरंगे नई आशे सांस नई उठो धरा के अमर सपूतों उठो धरा के अमर सपूतों पुनह नया निर्मान करो जन जन के जीवन में फिर से नई स्फूर्ती नव प्राण भरो आज के ये दिव्य और भव्य भारत मन्नपम उससे देख करके हर भारतिय खुशी से भर रहा है आनंतीत है और गर्व मैसूस कर रहा है भारत मन्नपम आवान है भारत के सामर्थ का भारत की नई उर्जा का भारत मन्नपम दर्शन है और भारत की भवता का और भारत की इच्छा शक्ती का कोरोना के कठीन काल में जब हर तरफ काम रुका हुआ था हमारे देश के स्रम जीवियों ने दिन रात महनत करके इसका निर्मान पूरा किया है भारत मन्नपम के निर्मान से जुड़े हर स्रमिक भाई बहन को हर कर्मी को आज सच्चे रदय से मैं अभिनंदन करता हूँ उनका साधुवात करता हूँ आज सुबे मुझे इन सभी स्रम जीवियों से मिलने का मोका मिला था हमारे इन स्रमिक साथ्यों को सम्मानित करने का मुझे सौभागी मिला था आज उनकी महनत देख पूरा भारत विश्मित है भारत चकीत है मैं राजधानी दिली के लोगों को देश के लोगों को इस नए इंटरनेशनल कन्विंशन सेंटर भारत मंडपम की बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं यहां देश के कौने कौने से अतित्थी आये हैं मैं उन सबका रदेश से स्वागत करता हूं टीवी के माद्यम से सोशल मीडिया के माद्यम से जो करोडों लोग इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं मैं उनका भी अभिनंदन करता हूं साथियो आज का दिन वैसे भी हर देश वासी के लिए बहुत आइतिहासिक है आज कारगिल विजय दिवस है देश के दुश्मनों ने जो दुश्शाहस दिखाया था उसे मा भारती के बेटे बेटियों ने अपने पराक्रम से परास्त कर दिया था कारगिल युद्ध में अपना बलिदान देने वाले प्रत्येकवीर को मैं कृतग्य राष्ट की तरफ से स्रधान्जली देता हूँ साथियों भारत मंडपम के इस नाम के पीछे और जैसा भी प्यूज्जे ने बताया भगवान बश्वेस्वर के अनुभव मंडपम की प्रेरना है अनुभव मंडपम यानी बाद और समवाद की लोकतांत्रिक पद्धती अनुभव मंडपम यानी अभिव्यक्ति अभिमत आज दुनिया ये स्विकार कर रही है कि भारत मदर अब डेमोक्रसी है तमिल नाडू के उत्तरा मेरूर में मिले शिलालेकों से लेकर वैशाली तक भारत की वाइब्रन डेमोक्रसी सदियों से हमारा गवरव रही है आज जब हम आजहादी के 75 वर्ष होने पर अम्रित महुत्सव मना रहे हैं तो ये भारत मंडपम हम भारतियों द्वारा अपने लोकतंत्र को दिया एक खुब सुरत उपहार है कुछ हपतवाद यही पर G20 से जुड़े आयोजन होंगे दुनिया के बड़े बड़े देशों के राष्टाध्यक्ष यहां उपस्तित होंगे भारत के बढ़ते हुए कदम और भारत का बढ़ता हुआ कद्ध इस फव्य भारत मंडब से पूरी दुनिया देखेगी जाध्यों आज पूरी दुनिया इंटर कनेक्टेड हैं इंटर डिपार्नेंट हैं और वैश्विक स्तर पर विबिन्द कारकमों और समीट्स की स्रंखला लगातार चलती रहती है ऐसे कारकम कभी एक देश में तो कभी दिवसरी देश में होते हैं ऐसे मैं भारत में देश की राजधानी दिल्ले में अंतर राष्टेश्टर का एक कन्वेंशन सेंटर होना बहुत ही जरूरी था यहां जो व्यवस्था थी जो हॉल्स थे वो कई दसक पहले यहां बने थे पिछली शतावदी की वो पुरानी व्यवस्था 21 सदी के भारत के साथ कदमताल नहीं कर पा रही थी 21 सदी के भारत में हमें 21 सदी की आवशक्ताओं को पुरा करने वाला निर्मा करना ही होगा इसलिए यह भक्त निर्मा यह भारत मंडपम आज मेरे देश वास्यों के सामने हैं आपके सामने हैं भारत मंडपम देश विदेश के बड़े बड़े एक्जिबिटर्स को मदद करेगा भारत मंडपम देश में कंफरेंस टूरिजिम का बहुत बड़ा जरिया पनेगा भारत मंडपम हमारे स्टाट अपकी शक्ति को SoISHेंश करने का म्हाध्यम बनेगा भारत मंगभं हमारे सिनेमा जगत हमारे आर्दिस के परफॉर्मस का साखशी बनेगा भारत मंडपम हमारे हस्त तफिशिल्पियों का करों बुन करों के परिश्रम को प्रेटफॉर्म देने का एक महत्वपून माध्यम बनने वारा है और भारत मंदपम आत मंदिर भर भारत और गोकल फर लोकल अभियान का प्रतिविम बनेगा यानि एकोनामे से से एकोलोगीज तक ट्रेड से टेक्नोलोजी तक ऐसे हर आयोजन के लिए ये विशाल परिशम और ये विशाल परिशर ये भारत मंदपम बहुत बड़ा मंच बनेगा साथ क्यों भारत मंदपम जैसी स्विवस्था का निर्मान कई दशक पहले हो जाना चाहिए था लेकिन शायद मुझे लगता है बहुत से कारे काम मेरे हाद में ही लिके हुई है और हम देखें हैं दुनिया में किसी देश में अगर एक अलिम्पिक समीट होता है पूरी दुनिया में उस देश का प्रोफाइल एक दम से बदल जाता है आज के विश्व में इन चीजों का महत्में बहुत बड़ा हो गया है और देश का प्रोफाइल भी बहुत माइने रखता है और ऐसी ही विवस्ता हैं जो कुछ इनकुछ उसमें बैल्यू एडिशन करती है लेकिन हमारे देश में कुछ अलग सोच के लोग भी है नकारात्मग सोच वालों की कोई कमी तो है नहीं हमारे यहाँ इस निर्मान को रोकने के लिए भी नकारात्मग सोच वालों ने क्या क्या कोशिस है नहीं की खुब दुखान मचाया अतालतों के चक्कर काटे गए लेकिन जहां सत्य होता है वाहिश्वर भी होता है लेकिन अभी यह सुन्दर परिसर आपके अंखों के सामने मौजूद है दरसल कुछ लोगों की फित्रत होती है हर अच्छे काम को रोकने की टोकने की अब आपको याद होगा जब कर्तवेपत बन रहा था तो नजाने क्या क्या कथाई चल रही थी फ्रंट पेज पर ब्रेकिंग यूज में क्या कुछ चल रहा था अधालत में भी नजाने कितने मामले उठाए गए थे लेकिन जब अब कर्तवेपत बन गया वे लोग भी दभी जुबान में कहले रहा अच्छा हुआ है कुछ देश की शुभा बढ़ाने वाला है और मुझे विश्वास है कुछ समय बात भारत मंडपम के लिए भी बोटोली खुल करके बोले आना बोले लेकिन फीतर से तो स्विकार करेगी और हो सकता है किसी एक समारों में यहां आकर के लेक्चर देने भी आ जाएंगे कि फ्रेंट्स कोई भी देश हो कोई भी समाज हो वह तुकड़ों में सोच कर तुकड़ों में काम करके आगे नहीं बढ़ सकता आज एक कन्वेंशन सेंटर यह भारत मंडपम इस बात का भी गवा है कि हमारी सरकार कैसे होलिस्टिक तरीके से बहुत दूर की सोच कर काम कर रही है इस जैसे सेंटर में आना आसान हो देश विदेश की बड़ी बड़ी कंपनियां यहां आ सके कि इसलिए आज भारत कि एक सो साथ से ज्यादा देशों को कि इए कॉन्फरेंस वीजा भी कि सुविदा दे रहा है कि अगरे सिर्फ यह बनाया ऐसा नहीं है पूरी सप्लाइच चेन रहा है सिस्ट्रिम चेन उसकी व्यवस्ता की है कि दो हजार चौदा में कि दिल्ली एरपोर्ट की केपेसिटी भी सालाना करीब पांच करोड यात्रियों को हिंडल करने की थी कि आज ये भी बढ़कर सालाना साड़े साथ करोड पैसेंजर हो चुकी है टर्मिनल टू और चौधा रन्वे भी शुरू हो चुका है ग्रेटर नौइडा के जेवर में इंटर्नेस्ट्न एरपोर्ट शुरू होने के बाद इसे और शक्ति में लेगी निए बीते वरसों में दिल्ली एंसियार में होस्पिटालिटी इंडिस्ट्री होटेल इंडिस्ट्री का भी काफी विस्तार हुआ है यानि कॉन्फरेंस टूरिजम के लिए एक पूरा एकोसिस्टिम बनाने का हमने बिलकुल प्लान वे में प्रयास किया है साथियों इसके अलावा भी यहां राजधानी दिल्ली में भी बीते वर्षों में जो निर्मान हुई है वो देश का गौरों बढ़ा रहे हैं कौन भारती होगा जिसका सर देश की नई संसत देख करके उंचा नहीं होगा आज दिल्ली में नेशनल वार मेमोरियल है पुलीस मेमोरियल है बाबा साब आम बेड़ कर मेमोरियल है आज करतव यप पत के आसपास सरकार के आधुनिक आफिसिस तब तर उस पर बहुत तेजी से काम चल रहा है हमें वर्क का चल्द कल्चर भी बदलना है वर्क एंवार्मेंट भी बदलना है आप सब ने देखा होगा प्राइमिनिस्टर्स भीजियम से आज नई पीडी को देश के सभी पूर्व प्रधानमंत्रियों के बारे में वहाँ जानने का मौका मिल रहा है जल्द ही दिल्ली में और ये भी आप लोगों के लिए खुशकबरी होगी दुनिया के लिए भी खुशकबरी होगी जल्द ही दिल्ली में दुनिया का सबसे बड़ा और जब मैं कहता हूँ दुनिया का सबसे बड़ा मतलब दुनिया का सबसे बड़ा दुनिया का सबसे बड़ा मुजियम यूगे यूगीन भारत भी बनने जा रहा है साथियों आज पूरी दुनिया भारत की और देख रही है भारत आज वो हासिल कर रहा है जो पहले अकल्पनिय था कोई सोच भी नहीं सकता था विक्सित होने के लिए हमें बड़ा सोचना ही होगा बड़े लक्षा हासिल करने ही होंगे इसलिए धिंग बीक ड्रीम बीक एक बीक इस सिध्धान्त को अपनाते हुए भारत आज तेजी से आगे बढ़ रहा है और कहां भी गया है इतने उंचे उठो की इतने उंचे उठो की जितना उठा गगन है हम पहले से बड़ा निर्मार कर रहे हैं हम पहले से बहता निर्मार कर रहे हैं हम पहले से तेज गती से निर्मार कर रहे हैं पूर्व से लेकर पस्चिम तक उत्तर से लेकर दक्षिन तक भारत का इंफ्रसेक्टर बदल रहा है दुनिया का सबसे बड़ा सोलार विंड पार्क आज भारत में बन रहा है दुनिया का सबसे उंचा रेल ब्रीज आज भारत में है दस अजार फीट से अधिक की उँचाए पर दुनिया की सबसे लंबी टनेल आज भारत में है दुनिया की सबसे उँची मोटरेबल रोड आज भारत में है दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम आज भारत में है दुनिया की सबसे उची प्रथिमा आज भारत में है एसिया का दूसरा सबसे बड़ा रेल रोड बीज़ भी भारत में है आज भारत दुनिया के उन देशों में है जहां ग्रीन हाइड्रोजन पर इतना बड़ा काम हो रहा है साथियों आज हमारी सरकार के इस तर्म और पिछले तर्म के कारियों का परड़ाम पूरा देश देख रहा है आज देश का विश्वास पक्का हो गया है कि अब भारत की विकास यात्रा रुकने वाली नहीं है आप जानते हैं कि हमारे पहले टम की शुरुवात में भारत वर्ल एकोनामी में दसवे नंबर पे था जब हम मुझे आप लोगों ने काम दिया तहम अब दस नंबरी थे दूसरे टम में आज भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी एकोनामी है और ये ट्रेक रेकोड के आधार पर बातों बातों में नहीं ट्रेक रेकोड के आधार पर मैं कह रहा हूं मैं देश को ये भी विश्वात दिलाऊंगा कि तीसरे टम में तीसरे टम में दुनिया की पहली तीन एकोनाम भारत का होगा यानि तीसरे टम में पहली तीन एकोनामी में गर्व के साथ हिंदुस्तान खड़ा होगा दोस्तों थार्ट टम टॉप थ्री एकोनामी पहुंचके रहेगा भारत और यह मोदी की गारंटी है मैं देश वाजियों को ये भी विश्वाद दिलाऊंगा कि दो हजार चोईस के बाद हमारे तीसरे टम में देश की विकास यात्रा और तेजी से बढ़ेगी और मेरे तीसरे कारकाल में आप अपने सपने अपनी आँखों के सामने पूरे होते देखेंगे साथियों आज भारत में नव दिर्मान की क्रांती चल रही है बीते नव साल में भारत में आधुनिक इंफ्रासेक्टर के निर्मार के लिए करीब करीब 34 लाग करोड रुपिये खर्च की गए है 34 लाग करोड इस साल के बजेट में भी केपिटल एक्सपेंडिचर दस लाग करोड रुपे रखा गया है नए एरपोर्ट नए एक्सप्रेस वे नए रेल रूट नए ब्रीज नए अस्पदाल आज भारत जी स्पीड और स्केल पर काम कर रहा है यह वाग कई अभूत पुर्व है सब्तर साल में यह और मैं किसी की आलोचना करने के लिए नहीं कह रहा हूँ लेकिन हिसाब किताब के लिए कुछ रेफरेंस जरूरी होता है और इसलिए कि मैं उस रेफरेंस के आधार पर बात कराऊं कि सत्तर साल में हैं भारत में सिर्फ कि बीस हजार किलोमेटर के आज पास रेल लाइनों का इलेक्रिफिकेशन हुआ था कि बीस हजार किलोमेटर जबकि पिछले नव साल में भारत में करीब करीब चालीस हजार किलोमेटर रेल लाइनों का इलेक्रिफिकेशन हुआ है कि 2014 से पहले हमारे देश में हर महिने सिर्फ 600 मीटर किलोमेटर मत समझना सिर्फ 600 मीटर नई मेट्रो लाइन बिछाई जा रही थी आज भारत में हर महिने 6 किलोमेटर नई मेट्रो लाइन का काम पूरा हो रहा है 2014 से पहले देश में चार लाइक किलोमेटर से भी कम ग्रामीड सडके थी आज देश में सवा साथ लाइक किलोमेटर से भी जादा ग्रामीड सडके हैं 2014 से पहले देश में करीब करीब सत्तर के आसपास ही हमारे एरपोर्ट थे सेवन जीरो आज देश में एरपोर्ट के संख्या भी बढ़कर 150 के आसपास पहुँच रही है 2014 से पहले देश में सीटी गैस डिस्टिबिशन सिस्टिम भी सिरफ साथ शहरों में था सिक जीरो अब देश में सीटी गैस डिस्टिबिशन सिस्टिम छेसो से भी जादा शहरों में पहुँच गया है साथियों बदलता हुआ भारत आज पुरानी चुनोतियों को समाप्त करते हुए आगे बढ़ रहा है हम समस्याओं के स्थाई समाधान पर पर्मनेंट सॉलूशन पर जोड़ दे रहे हैं और इसका एक उधारण पी एम गतिशक्ती नेशनल मास्टर प्लान भी है यहां उद्योग जगत के साथ ही बैठे मैं चाहूं का आप जाकर उसे पॉर्टल को देखिए देश में रेल रोड जैसे फिजिकल इंफ्रा सेक्टर के लिए स्कूल बनाने हो हो ऐसे सोचल इंफ्रा सेक्टर के लिए पी एम गतिशक्ती नेशनल मास्टर प्लान एक बहुत बड़ा गेम चेंजर साबित होने जा रहा है इसमें अलग अलग लेयर के सोला सो से जादा अलग अलग लेयर के डेटा उसके अंदर डिजिटल प्लेटफर्म पर लाया गया है कोशिश यही हैं देश का समय और देश का पैसा पहले की तरह बरबाद ना हो साथियों आज भारत के सामने बहुत बड़ा आउसर है आज से सो साल पहले मैं पिछली स्ताब्दी की बात कर रहा हूँ आज से सो साल पहले जब भारत आज़ादी की जंग लड़ रहा था तो वो पिछली स्ताब्दी का तीसरा दसक मैं आपका ध्यान आकर्सित करना चाहता हूँ पिछली स्ताब्दी का तीसरा दसक भारत की आज़ादी के लिए बहुत एहम था इसी प्रकार 21 स्ताब्दी का ये तीसरा दसक भी उतना ही महत्वपुन है पिछली स्ताब्दी के तीसरे दसक में ललक थी लक्ष था स्वराज्य का आज लक्ष है समर्द भारत का विक्सित भारत बनाने का उस तीसरे दसक में देश आज़ादी के लिए निकल पड़ा था देश के कोने कोने से आज़ादी की गुन सुनाई देती थी स्वराज आंदोलन की सभी धाराएं सभी विचार चाहे वो क्रंती का मार्ग हो या असहियोग का मार्ग हो सारे मार्ग पुर्ण रुप से जागरुत थे उर्जा से भरे हुए थे इसी का परणाम था कि इसके पचीज साल के भीतर भीतर देश आज़ाद हो गया आज़ादी का हमारा सपना साकार हुआ और इस सतावरी के इस तीसरे दसक में हमारे सामने अगले पचीज साल का लक्ष है हम समर्थ भारत का सपना लेकर विख्षीद भारत का सपना लेकर निकल पड़े हैं हमें भारत को वो उचाई देनी हैं उस सफलता पर पहुंचाना है जिसका सपना हर स्वतंत्रता सेनानी ने देखा था हमें इस संकल्प की सिध्धी के लिए सभी देशवासियों ने एक सो चालीस करोड हिंदुस्तानियों ने दिन रात एक कर देना है और साथियों मैं अनुभव से कहता हूं मैंने एक के बार एक सफलता हूं को अपनी आँखों के सामने देखा है मैंने देश की शक्ति को भली भाती समझा है देश के सामर्थ को जाना है और उसके आधार पर मैं कहता हूं बड़े विश्वास से कहता हूं भारत मंडपम में खड़े हो करके ये सुख्य जनों के सामने कहता हूं भारत विख्सित हो सकता है अवश्य हो सकता है भारत गरिवी दूर कर सकता है जरूर कर सकता है और मेरे इस विश्वास के पीछे जो आदार है वो भी मैं आज आपको बताना चाहता हूँ नीती आयोक की रिपोर्ट पे सामने आया है कि भारत में सिर्फ पांच साल में साड़े तेरह करोड लोग गरीबी से बाहर निकले हैं पांच साल में और भी अंतराश्ट एजन्सियां भी यह कह रही है कि भारत में अती गरीबी जो है एक्स्ट्रीम पोवर्टी वो खत्म होने के कगार पर हो रहा है यानि बीते नव वर्षों में देश ने जो नीतिया बनाई है जो निरने लिए हैं वो देश को सही दिशा में ले जा रहे हैं साथियों देश का विकात तभी हो सकता है जब नियत साफ हो नीति सही हो देश में सार्थक परिवर्टा लाने के लिए उपयुक्त नीति हो भारत की प्रसिडेंसी के दवरान पूरे देश पर हो रहे जी ट्वेंटी के आयोजन भी इसका एक प्रेरक उधारन है हमने जी ट्वेंटी को सिर्व एक शहर एक स्थान तक सिमित नहीं रखा हम जी ट्वेंटी की बैटकों को देश के पचांस से ज्यादा शहरों में ले गए हमने इसके माध्यम से भारत की विवित्ता को शोकेश किया है हमने दुनिया को दिखाया कि भारत की सांस्कृतिक शक्ति क्या है भारत की विरासत क्या है विवित्ताओं के बीच भारत कि इस प्रकार से प्रगति कर रहा है भारत कि इस प्रकार से विवित्ता को सेलिब्रेट करता है अध्दुनिया भर थे लोग इन आयोजरों में हिस्सा लेने के लिए भारफ आ रहे हैं G20 की बैठकों के लिए अनेक शहरों में नई सुविधाओं का निर्मान हुआ पुरानी सुविधाओं का अधुरी करन हुआ इससे देश का फाइदा हुआ देश के लोगों का फाइदा हुआ और यही तो सुशासन है यही तो गुड गुवनन्स है Nation First Citizen First की भावना पर चलते हुए ही हम भारत को विक्सित भारत बनाने वाले हैं साथियो इस महत्वफण अउसर पर आप सबका यहां आना यह अपने आप में आपके दिल के कौने में भी भारत के जिए जो सपने पड़े हैं न उन सपनों को खाद पान्दी देने का यह अउसर है आप एक बार फिर भारत मंडपम जैसी क्षांदार सुविता के लिए दिल्ली के लोगों को देश के लोगों को मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं और इतनी बड़ी इस ताजाद में आप आए मैं आपको फिर से एक बार स्वागत और अभिनिंदन करता हूं धन्यवाद